याद कीजिए दोस्तों, आज से दो साल पहले का समय जब taliban ने Afghanistan को टेक ओवर किया था, पूरी दुनिया में इस चीज़ की बहुत ज़्यादा हाइप मची थी। पूरी दुनिया के देशों ने मिलकर इस चीज़ को कंडेम भी किया था। यहाँ तक कि जब भी कोई वर्ल्ड लीडर्स की मीटिंग होती थी ना, वहाँ पर भी taliban और Afghanistan सबसे बड़े इशूज होते थे। लेकिन दोस्तों, आपको एक बात और याद रखनी चाहिए कि जब पूरी दुनिया मिलकर taliban की गवर्नमेंट को अपोज कर रही थी, उस टाइम PAKISTAN एकमात्र दुनिया में एक ऐसा देश था जो taliban की गवर्नमेंट को फुली सपोर्ट कर रहा था। और सपोर्ट इस हद तक कि कई जगह reports भी सामने आ रही थी कि PAKISTAN taliban के soldiers को हथियार सप्लाई कर रहा है। और उस टाइम के प्रधानमंत्री इमरान खान और उनके मंत्री कैमरे के सामने खुले तौर पर बोलते थे कि हम taliban को सपोर्ट करते हैं, हम उनका welcome करते हैं। और भी काफ़ी सारी बातें की गई थी PAKISTAN के मिनिस्टर की तरफ से taliban के सपोर्ट में। लेकिन दोस्तों, मुझे ये भी याद है कि हमारे देश में कई सारे एनालिस्ट होते थे जो हिस्ट्री, Afghanistan, इन चीज़ की हिस्ट्रीज़ को बहुत अच्छे से जानते थे। उन्होंने एक बात बोली थी कि in the future Taliban Pakistan के लिए एक बहुत बड़ी सरदर्दी बनेगा। अभी तो भले वो सपोर्ट कर ले, लेकिन आने वाले टाइम पे बहुत बड़ी सरदर्दी बनने वाला है PAKISTAN के लिए taliban. और दोस्तों, आपको आए दिन खबरें भी आती होगी कि taliban और PAKISTAN के soldiers के बीच में लड़ाई हुई है, कई बम धमाके हुए है, कई झड़प हुई है, इस तरह की खबरें आती रहती है PAKISTAN से। कुछ समय पहले आपको याद होगा कि एक मस्जिद में इनके धमाका हुआ था जहाँ पर सौ से ज़्यादा लोग मारे गए थे। सोचिए, सौ से ज़्यादा लोग मारे गए थे एक बार में ही। और इस हमले की जिम्मेदारी TTP ने अपने ऊपर ली थी। देखो दोस्तों, पहले तो आप अपने दिमाग से ना दो चीज़ें क्लियर कर लो, Afghanistan का taliban और PAKISTAN का taliban, इन दोनों में फ़र्क होता है। Afghanistan के taliban को तो आप सब आ, हर कोई जानता है, लेकिन जो PAKISTAN का taliban है ना, उसे TTP बोलते हैं, Tehreek-e-Taliban Pakistan. TTP बोलता है जैसे Afghanistan में ना taliban का हुकूमत आई है, वैसे ही TTP जो है PAKISTAN में अपनी हुकूमत बनाएगा और उसके लिए उन्हें जो भी करना पड़े ना, वो उस हद तक गुजरेंगे। और Afghanistan का taliban ना PAKISTAN के taliban को फुली सपोर्ट करता है इस चीज़ के लिए। आपको याद होगा दोस्तों, जब Afghanistan के taliban ने Afghanistan को हड़पा था, वो छोटे छोटे एरिया को अपने कब्जे में लेते थे। यहीं से उन्होंने Afghanistan को टेक ओवर करने की शुरुआत की थी। अब यही खबरें कुछ PAKISTAN से भी निकल के आ रही है। दरअसल रिपोर्ट क्या है कि एक PAKISTAN का इलाका है जिसका नाम है Khyber Pakhtunkhwa. आपने सबने काफ़ी बार इस नाम को सुना भी होगा। और जो ये एरिया है ना, वो Afghanistan के बॉर्डर से लगता है, ठीक है। ये आपके सामने मैप चल रहा है और ये है Khyber Pakhtunkhwa, ये लगता है Afghanistan के बॉर्डर में। और Khyber Pakhtunkhwa में ना एक एरिया है जिसका नाम है Chitral, ठीक है। और यहाँ पर ना काफ़ी सारे गांव हैं। TTP का ये कहना है कि हमने इन गांव को अपने अंडर में ले लिया है, यानी कि ये फुली क्लेम कर रहे हैं इस बात को कि हमने धीरे धीरे PAKISTAN को टेक ओवर करना शुरू कर दिया है।
देखिए, अब ये ना बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है PAKISTAN के लिए, और यहाँ तक कि काफ़ी ज़्यादा खबरें भी ये निकल के आई है कि जो Khyber Pakhtunkhwa के उस एरिया में PAKISTAN के सोल्जर थे ना, उन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा झड़प हुई है और उसमें PAKISTAN के काफ़ी सारे सोल्जर्स भी मारे गए हैं। लेकिन आपके दिमाग में भी एक क्वेश्चन होगा कि इसी एरिया को क्यों चुना गया, कोई और एरिया भी तो हो सकता था जिसे taliban टेक ओवर कर सकता था, सक सकता था, इसी एरिया को क्यों टेक ओवर किया? देखो, यहाँ पर बात सारी है Afghanistan के बॉर्डर की, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कि Afghanistan का taliban PAKISTAN के taliban को फुली सपोर्ट करता है और अगर अफगान taliban को कोई भी मदद PAKISTAN के taliban को पहुंचानी है, स्पेशली उन एरियो में जहां पर TTP का कब्जा है, तो उन्हें बॉर्डर एरिया ही ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि वहां से सारी मदद बहुत ही ज़्यादा ईजिली पहुंचाई जा सकती है, चाहे हथियार की हो, खाने पीने की हो और भी इधर उधर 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 की चीज़ें होती हैं। लेकिन जैसे ही दोस्तों ये खबर सामने आई कि वहाँ पर भिड़ंत चल रही है, वैसे ही तुरंत Afghanistan और PAKISTAN के बीच का बॉर्डर को सीज कर दिया गया। जो बॉर्डर Afghanistan और PAKISTAN के बीच में लगता है उसे बोलते हैं torkham border. आपने काफ़ी बार इस बॉर्डर का नाम सुना भी होगा न्यूज़ वगैरह में। तो इस बॉर्डर को अब सीज कर दिया गया है, यानी कि बंद कर दिया गया है, यानी कि अब कोई भी लेन देन PAKISTAN से ना Afghanistan आ सकती है, ना Afghanistan से PAKISTAN जा सकती है, और ना ही कोई इंसान Afghanistan से PAKISTAN आ सकता है, ना PAKISTAN से Afghanistan जा सकता है। अब इस कब्जे को लेकर PAKISTAN के गवर्नमेंट का क्या कहना है? देखो, PAKISTAN की गवर्नमेंट ये कह रही है कि TTP ने जो कोशिश की थी गांव को कब्जाने की, वो हमने नाकाम कर दी है। यानी कि हाँ, TTP के जो लड़ाके हैं उन्होंने कोशिश तो की थी कि उन गाँव को कब्जा लिया जाए, लेकिन पाक सोल्जर ने इस चीज़ को नाकाम कर दिया है। लेकिन वही TTP का कहना है कि हमने फुली तरीके से यहाँ पर कब्जा लिया गया है और PAKISTAN के काफ़ी सारे सोल्जर्स को भी मार दिया गया है। अब किसकी बात पे यकीन करना सही है और किसकी बात पे यकीन करना नहीं है, अब ये बात तो मैं कह नहीं सकता कन्फर्मली। आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कि कौन सही बोल रहा है। लेकिन हाँ, एक बात तो कंफर्म है कि PAKISTAN के इलाके को कब्जाने की कोशिश तो ज़रूर की जा रही है। जैसी शुरुआत Afghanistan में हुई थी, सेम वैसी शुरुआत PAKISTAN में भी हो रही है। अब देखते हैं दोस्तों आने वाले वक्त पे और क्या खबरें निकल के आती है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।